शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
रुक जाओ, रुक जाओ,
भाग भाग, पीछे मुड़ के मत देखना। CID वालों को अपना मुंह नहीं दिखाना है।
जल्दी चलो वरना बुरी तरह से फंस जाएंगे हम।
रुक जाओ ना तो गोली चला दूंगा मैं। रजत, श्रेया, पकड़ो उन्हें।
यहां क्या है?
रुक जाओ। अब धीरे धीरे घूम जाओ।
अरे ये तीनों टेबल पर ऐसे क्यों पड़े हैं? खून? सिर के बीचों बीच गोली लगी है तीनों के।
हाँ सर।
हेलो रजत ये इन तीनों के सिर में गोली मारी गई है।
सर, What?
लगता है उन तीनों ने ही खून किया है इनका। छोड़ो मत उन्हें, पकड़ो उन्हें।
तीन तीन खून कर दिए तुम लोगों ने। क्या सोचा था हमसे बच के निकल जाओगे?
खून? लेकिन हमने किसी का खून नहीं किया है।
झूठ मत बोलो। कॉन्फ्रेंस रूम में पड़ी तीन लाशें गवाह हैं तुम्हारे जुर्म की।
हम सच कह रहे हैं सर, हम यहाँ उनसे मिलने आए थे, उन्हें मारने नहीं।
अगर आप लोगों ने किसी को मारा नहीं तो फिर भाग क्यों रहे थे?
क्योंकि जिस मकसद से हम यहाँ आए थे वो तभी पूरा होगा अगर आप हमें पकड़े नहीं, जाने दें।
कैसा मकसद?
ये देखिए सर,
हाँ।
ये रहा चेक और इसके ऊपर खून लगा हुआ है। सर वो तीनों तो चेक लेने के लिए आए थे, तो फिर चेक लिए बिना कैसे चले गए?
वही तो आए थे चेक लेने के लिए, लेकिन चेक लेकर ही नहीं गए। और तो और साथ साथ इन तीनों का खून करके चले गए। ये कैसे हो सकता है? पंकज, मिताली को लेकर आओ जल्दी।
सर हाँ, उन तीनों को पकड़ के रखा है। उन तीनों के नाम है मिंटू हसन, सुखी और मनप्रीत। श्रेया उन्हीं के पास है। लेकिन सर वो बार बार एक ही बात कह रहे हैं कि उन्होंने ये खून नहीं किए।
मिंटू हसन, सुखी और मनप्रीत कह रहे खून नहीं किया। रजत, डॉक्टर तारिका को बुलवा लेते हैं और उससे इन तीनों की गन पाउडर टेस्ट करवाते हैं। पता चल जाएगा कितना सच बोल रहे कितना झूठ। सारे कमरे की अच्छी तरह से तलाशी लेते हैं, कुछ ना कुछ तो जरूर मिलेगा। चेक करो।
सर, मिताली।
ये सब कैसे हो गया? किसने किया ये सब?
मिताली, बताओ, यहाँ इस कॉन्फ्रेंस रूम में आने के लिए क्या तुम्हारे पूरे स्टाफ को परमिशन लेनी पड़ती है?
हाँ सर, जब भी कॉन्फ्रेंस रूम में मीटिंग होती है कोई भी बिना इजाजत के इस कमरे में तो क्या, इस फ्लोर पर भी नहीं आ सकता। और आज तो यहाँ बहुत ज़रूरी मीटिंग थी, इसीलिए कृतिका मैडम, रणबीर सर और ईशान सर ने कहा था कि किसी को भी यहाँ आने की अनुमति न दी जाए जब तक मीटिंग खत्म ना हो जाए।
तो फिर वो तीनों कैसे घुसे इस कॉन्फ्रेंस रूम में? क्या तुम भी शामिल हो उनके साथ? बताओ।
नहीं सर, आप ऐसा कैसे कह सकते हैं? मैं भला अपने बॉसेस को क्यों मारूंगी? उन्हें तो कृतिका मैम ने परमिशन दी थी अंदर आने के लिए।
सर, पूरा कमरा छान मारा है, कहीं कुछ नहीं मिला।
हाँ, कुछ भी नहीं मिला, कुछ भी नहीं मिला इस कमरे में। है ना बड़ी अजीब बात। यहां इस कॉन्फ्रेंस रूम में आने के लिए और यहां से बाहर जाने के लिए सिर्फ एक ही दरवाजा है। यही दरवाजा है ना?
हाँ सर।
फिर ये सब हुआ कैसे? कैसे हुआ ये सब? जब हम लोग यहां आ रहे थे तब ये तीनों भी, मिंटू हसन, सुखी और मनप्रीत, भागे जा रहे थे यहां से। क्यों? और वो भी बिना चेक लिए। सारा चक्कर क्या है? कुछ ना कुछ तो गड़बड़ जरूर है।
सर, ये भी तो हो सकता है कि इन तीनों ने एक दूसरे को मार दिया हो।
हाँ, नहीं पंकज, मुझे नहीं लगता ऐसा हुआ है। अगर ये तीनों एक दूसरे को मारते तो कोई ना कोई गन तो हमें मिलती, कोई ना कोई गन। नहीं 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 नहीं, इस सारी गुत्थी का जवाब इन तीनों के पास है। मिंटू हसन, सुखी, मनप्रीत।
ये लोग सच कह रहे हैं सर, इनमें से किसी ने भी गोली नहीं चलाई।
किसी के हाथ पर गन पाउडर का निशान नहीं।
नहीं सर।
अब तो यकीन हो गया ना आप लोगों को कि हम शरीफ लोग हैं, क्रिमिनल नहीं।
शरीफ लोग, मिंटू हसन, सुखी, मनप्रीत, शरीफ लोग, इसलिए भाग रहे थे हमसे।
दरअसल हमें यहाँ आर्यन और शिमोना ने भेजा था एक 2.5 करोड़ का चेक लेने, लेकिन इससे पहले कि हम तीनों को मिल पाते गोलियां चल गई और हम लोगों को लगा कि पतली गली से कट लेने में ही समझदारी है।
पतली गली से कट लेने में ही समझदारी है। अगर तुम लोग शरीफ होते तो या तो खूनी को पकड़ने की कोशिश करते या फिर CID को बुलाते।
नहीं कर सकते थे हम ऐसा, क्योंकि हमारी शराफत हमें हमारी मंजिल से भटका देती।
मंजिल? जरा हमें भी तो बताओ क्या मंजिल है तुम्हारी, है?
एक मुजरिम।
मुजरिम? कौन मुजरिम?
मुजरिम नहीं, कैंसर है वो, कैंसर। एक ऐसा कैंसर जो समाज के जड़ों को खोखला कर देना चाहता है, और उस कैंसर से देश को बचाने के लिए हमें भी मुजरिम बनना पड़ा।
पर हम सिर्फ छोटे मोटे जुर्म करते हैं, शरीफों को नुकसान नहीं पहुंचाते। हम तो बस इतना चाहते हैं कि हमारे गुनाहों से प्रभावित होके वो हमें अपनी दुनिया में एंट्री दे दे।
इसीलिए भाग रहे थे तुम हमसे, हाँ? पकड़े नहीं जाना चाहते थे, क्योंकि अगर पकड़े जाते तो उनके गैंग में घुस नहीं पाते, है ना?
जी हाँ, क्योंकि वो अपने सारे काले धंधे सफेद चादर की आड़ में करता है और जुर्म के दुनिया के कीचड़ की एक बूंद भी उसके पाप के महल को धाराशाही कर सकती है। इसीलिए हम नहीं चाहते थे कि हम आपके साथ पकड़े जाएं, लेकिन आप लोगों ने पकड़ ही लिया।
ये शिमोना और आर्यन, इनका क्या संबंध है इस बात से?
वो दोनों उसी के लिए तो काम करते हैं और हम तो उन्हें बस सीढ़ी की तरह इस्तेमाल कर रहे थे ताकि उन तक पहुंच सके।
मतलब शिमोना और आर्यन ने मिलवाया तुम्हें इस रणवीर, ईशान और कृतिका?
जी हाँ, कल दोपहर आर्यन और शिमोना की नकली आर्ट एग्जीबिशन में। आर्यन और शिमोना दिख रहे हैं कहीं?
वो रहे, शिमोना लाल सलवार में और आर्यन ब्लैक कोट में।
अपने हुनर का गलत फायदा कैसे उठाया जाता कोई इनसे सीखे। न जाने कितने लोगों को उल्लू बनाया इन दोनों ने अपने आर्ट और एंटीक के चक्कर में।
गुड, काफी अच्छी जानकारी है आपको पेंटिंग्स की। मुझे लगता है ये वाली पेंटिंग हमारे कॉन्फ्रेंस रूम के लिए काफी अच्छी रहेगी। क्यों कृतिका?
वाकई इस पेंटिंग में कुछ तो कशिश है।
बिल्कुल ठीक है आपने कृतिका जी, एक नायाब हीरे की कीमत एक अच्छा जौहरी परख सकता है और आपकी आंखों में परखने की नजर कूट कूट कर भरी है।
पर 3 करोड़ कुछ ज्यादा ही है इस पेंटिंग के लिए।
अरे कैसी बातें कर रहे हैं आप, इस पेंटिंग के लिए 30 करोड़ भी कम है। और वैसे भी जो चीजें अनमोल होती है ना, उनकी कीमत नहीं लगाई जाती। क्यों आर्यन?
वाह, क्या डायलॉग मारा है। जो चीज अनमोल होती है ना, उसकी कोई कीमत नहीं बताई जाती। देखना इस पे तीनों के तीनों क्लीन बोल्ड हो जाएंगे।
पर कुछ तो कम कीजिए, बहुत ज्यादा है।
भाई हमें कृतिका जी की मुस्कान बहुत पसंद आई।
जी शुक्रिया।
आप एक काम कीजिए, 3 की जगह 2.5 करोड़ दे दीजिएगा, ठीक?
ठीक है, डन करते हैं।
तो फिर ठीक है, कल हम सारी पेंटिंग्स आपके ऑफिस में भिजवा देते हैं और आपसे चेक भी ले लेंगे।
ठीक है।
तो फिर बोलिए, कल कितने बजे तक कॉन्फ्रेंस रूम में आएंगे आप पेंटिंग्स देखने के लिए?
11 बजे सही रहेगा, 11 बजे मिलते हैं।
Done thank you.
done,
Aryan, हमारा काम हो गया।
वैसे बहुत अच्छा फ्लर्ट कर रहे थे आप कृतिका जी के साथ।
क्यों, तुमको बहुत जलन हो रही है क्या? कहो तो थोड़ा सा फ्लर्ट तुम्हारे साथ भी कर लो।
भाई थोड़ी फ्लर्टिंग मेरे साथ भी कर लो मिस्टर आर्यन।
आर्यन? नहीं नहीं, आर्यन नहीं, मेरा नाम केतन है।
और मेरा नाम नटवरलाल, और ये सिमोना नहीं मोना डार्लिंग। हाँ। <laughs>
लेकिन आप लोगों को ये कैसे पता चला?
और हमें यह भी पता है कि कैसे तुम 200-500 रुपए की घटिया पेंटिंग्स को लाखों करोड़ों में बेचकर मासूम लोगों को चूना लगाते हो।
Good job.
Kritika जी का दिल टूट जाएगा जब उन्हें पता चलेगा कि ये पेंटिंग नकली है, और वो जो आप उनकी मुस्कान की तारीफ कर रहे थे वो भी नकली है।
समझे?
कितना पैसा चाहिए तुम लोगों को?
बड़े समझदार हो, जल्दी मुद्दे पे आ गया।
हाँ, एक ठग को दूसरे ठग को समझने में ज्यादा वक्त नहीं लगता।
हमें तुम्हारा पैसा नहीं चाहिए, हमें उस आदमी का पता चाहिए जिसके लिए तुम काम कर रहे हो।
लेकिन क्यों? आप लोग हमारे बॉस तक क्यों जाना चाहते हैं?
ये सोचना तुम्हारा काम नहीं है। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी 420 की गाड़ी सही सलामत चलती रहे तो जैसे कह रहे हैं वैसा ही करो।
ठीक है, लेकिन आप लोगों को हमें ये गारंटी देनी पड़ेगी कि हम दोनों का धंधा चौपट नहीं होगा। दे सकते हैं?
नहीं होगा। बस अब बताओ कैसे पहुंचेंगे उस तक?
बहुत सरल है, बस आप लोगों को उन्हें यकीन दिलाना पड़ेगा कि आप लोग हमारे लिए काम करते हैं।
पर वो कैसे होगा?
सिंपल है, कल इस पेंटिंग के 2.5 करोड़ का चेक हम लोग नहीं, आप लोग लेने जाएंगे।
शिमोना का इन तीनों से पूछना कि तुम लोग कॉन्फ्रेंस रूम में कितने बजे तक रहने वाले हो, ये बात कुछ हजम नहीं हो रही है।
सर, हो सकता है इन तीनों का खून आर्यन और शिमोना ने किया हो। उन्हें ऐसा लगा हो कि हमारा भी काम हो गया और ये तीनों भी फंस गए।
पंकज, जो तीनों भी आर्यन और शिमोना के कस्टमर्स थे तो वो उन्हें क्यों मारेंगे? नहीं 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 नहीं, कुछ और ही चक्कर है। अच्छा एक बात बताओ, तुम लोगों को कुछ याद आता है? कोई ऐसी खास बात जो हमें बताना भूल गए हो तुम?
एसीपी सर, एक फोन तो आया था।
आर्यन को?
नहीं नहीं नहीं, रणवीर को। और वो बहुत गुस्से में बात कर रहा था फोन पे। नहीं,
क्या बात कर रहा था वो?
Excuse me, hello, क्या ऐसे कैसे खराब हो गया? उसे जल्दी से ठीक करवाओ। कल सुबह 11 बजे मेरी एक बहुत जरूरी मीटिंग है, उसे पहले ये काम हो जाना चाहिए, समझे?
मिस्टर रणवीर, मेरी अभी अपने कारपेंटर से बात हो गई है। आज रात को ही जाकर वो ये आपके कॉन्फ्रेंस हॉल में खूबसूरत पेंटिंग लगा देगा।
ओह नाइस, ये तो बहुत अच्छी बात है। इसका मतलब कल सुबह जब हम ऑफिस पहुंचेंगे तो ये पेंटिंग दीवार पर लगी होगी।
बिल्कुल।
गुड।
और हमारी जगह चेक लेने के लिए ये तीनों आएंगे।
ओह,
कौन है ये तीनों?
ये तीनों भी हमारे साथ ही काम करते हैं।
और जैसे ही हम यहाँ पहुंचे गोलियां चलने लगी। उसके बाद क्या हुआ आपको तो पता ही है।
कुछ ना कुछ तो गड़बड़ जरूर है, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ जरूर है, वरना इस आर्यन ने रात को फोन करके तुरंत पेंटिंग्स क्यों लगवा ली कॉन्फ्रेंस रूम में? कुछ ना कुछ तो गड़बड़ जरूर है। क्या तुम लोगों ने इन दोनों को देखा था बिल्डिंग में?
नहीं, वो दोनों तो यहाँ कहीं नजर नहीं आए।
कहीं भी दिखाई नहीं दिए। तो फिर ये खून किया किसने? ये खून किया किसने? किसने किया ये खून? हाँ सालुंखे, पता चला गोलियां कैसे चली?
हाँ, पता तो चला है कुछ, शायद मदद मिल जाए।
तो बता दे।
वो कृतिका, ईशान और रणवीर ऐसे ही बैठे थे ना कॉन्फ्रेंस रूम में?
बिल्कुल ऐसे ही बैठे थे और तीनों के सिर के बीचों बीच गोली लगी है।
और वो गोली एक ही कैलिबर की है बॉस, जो तीनों को लगी है। और तीनों को गोली 55 से 60 डिग्री के एंगल से चली है, ऐसे।
यो। मतलब गोलियां ऊपर से नीचे चली है।
सर फिर तो खूनी को भी ऐसे ही किसी ऊंची चीज पर चढ़ना पड़ा होगा।
तो क्या सर खूनी ने इन सब पर कॉन्फ्रेंस रूम की टेबल पे चढ़ के गोलियां चलाई होंगी?
नहीं निखिल, कॉन्फ्रेंस रूम के टेबल पर चढ़कर कैसे गोलियां चलाएगा? क्योंकि अगर खूनी या जो भी जिसने भी टेबल पर चढ़कर गोलियां चलाई तो फिर उसके जूतों के निशान मिलते हैं हमें। चलो उसने जूते के निशान अगर साफ भी किए होते तो भी उसके जूते के नीचे जो धूल लगी रहती है वो तो मिल जाती, उसके ट्रेसेस तो मिल जाते हैं हमें। वैसा तो कुछ भी नहीं मिला हमें।
और एक बात सर, इन तीनों के शरीर पर कोई भी हाथापाई के निशान नहीं मिले।
ओह, कोई भी हाथापाई के निशान नहीं, तो हो सकता है खूनी इन तीनों को जानता हो और शायद इसी बात का फायदा उठाया उसने और चला दी गोली। सालुंखे, उस चेक के ऊपर जो खून मिला था वो किसका था?
बस वो खून रणबीर का है।
रणवीर का है।
लेकिन सर, उन तीनों को मारकर किसी को क्या फायदा हो सकता है?
इन तीनों को मारकर किसी का क्या फायदा हो सकता है ये तो हम पता लगा ही लेंगे श्रेया, लेकिन पहले उस कॉन्फ्रेंस रूम में फिर से जाना होगा, फिर से देखना होगा कि गोली चली कैसे, ऊपर से। कुछ ना कुछ तो है उस कॉन्फ्रेंस रूम में जो हमारी नजरों से छूटा है। इस कॉन्फ्रेंस रूम में जाकर फिर से अच्छी तरह से देखते हैं, अच्छी तरह से। तो तुम हो विशाल, इस कंपनी के चौथे और सबसे बड़े हिस्सेदार।
जी सर।
इन तीनों की मौत के बाद तो तुम कंपनी के मालिक बन गए हैं?
जी सही कहा आपने।
मुबारक, मिठाइयां लाए हो ना?
मिठाई? सर मेरे पार्टनरों के साथ इतना बड़ा दुखद हादसा हुआ है और आप मिठाई खाना चाहते हैं?
अब करोड़ों रुपए जो मिल गए तुम्हें और फिर कंपनी पूरी की पूरी तुम्हारी हो गई। नहीं
सर, ये क्या कह रहे हैं आप? सर पैसा तो हाथ का मैल है, पर इंसान की जिंदगी पैसे से कहीं ज्यादा अनमोल है।
इसी हाथ के मैल ने अच्छे अच्छे लोगों की नीयत को गंदा किया है मिस्टर विशाल। आज सुबह 11 बजे जब इन तीनों को गोली लगी, आप कहाँ थे?
जी मेरे दांत में बहुत दर्द हो रहा था तो मैं डेंटिस्ट के पास गया। आप चाहें तो डेंटिस्ट से कंफर्म कर सकते हैं।
नहीं नहीं, उसकी कोई जरूरत नहीं है। वैसे ये आपके दांत का दर्द ठीक है अभी?
अभी ठीक है।
दांत का दर्द बहुत खराब होता है सर। मेरा डॉक्टर कहता है कि दिन में 2 बार ब्रश करना चाहिए, एक बार सोने के बाद और एक बार उठने से पहले। मेरे दांत देखो।
डॉक्टर पंकज, आपका लेक्चर खत्म हुआ? और आप, वैसे आप?
सर मैं अब है कृतिका का हॉस्पिटल।
ओ, क्या क्या लगता है आपको? आपको किसी पर शक है? कौन कर सकता है ये?
नहीं सर, मुझे किसी पर शक नहीं है, पर सर जिस किसी ने भी किया है ना उसे आप छोड़िएगा मत प्लीज सर। पता नहीं हो कृतिका के बिना मेरी जिंदगी कैसे कटेगी।
मिस्टर अभय, हौसला रखिए, वक्त के साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा।
मुझे तो लगता है कि रणबीर सर की जान पहले से ही खतरे में थी
अच्छा, आपको ऐसा क्यों लगता है?
सर, रणबीर सर ने शशांक और केदार के खिलाफ पुलिस में कंप्लेन की थी। वो दोनों कंपनी हथियाना चाहते थे और रणबीर सर कुछ दिनों से काफी अजीब सा बिहेव करते थे। ना हंसते थे ना बोलते थे, हमेशा अकेले रहते थे। जहाँ भी जाते थे ड्राइवर को भी साथ लेकर नहीं जाते थे।
जहां भी जाते थे अकेले जाते थे, अपने ड्राइवर को भी साथ में नहीं लेके जाता था।
सर, सालुंके सर कह रहे थे ना कि गोली 55 से 60 डिग्री के एंगल में चली, गोली कहीं ऊंचाई से चलाई गई। लेकिन सर इस सारी जगह को देख के तो नहीं लगता कि गोली ऊंचाई से चली।
सर, मेरी समझ में एक बात नहीं आ रही है, अगर कोई किसी को गोली मारेगा तो खड़े खड़े सामने ऐसे मारेगा, टेबल पे चढ़ के गोली क्यों मारेगा सर?
सर कहीं ऐसा तो नहीं कि गोलियां किसी चीज के अंदर से चली थी?
हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है श्रेया, बिल्कुल हो सकता है। इस कॉन्फ्रेंस रूम का कोना कोना छान मारो, एक एक इंच देखो, कोई भी चीज हमारी नजरों से छुटनी नहीं चाहिए, कोई भी चीज।
सर फिर से कुछ नहीं मिला।
रजत, एक बात समझ में नहीं आ रही है, इतना बड़ा प्रोजेक्टर का स्क्रीन है, प्रोजेक्टर का रिमोट है, मगर प्रोजेक्टर कहीं दिखाई नहीं दे रहा है।
क्योंकि सर प्रोजेक्टर सीलिंग के अंदर लगा हुआ है।
प्रोजेक्टर सीलिंग के अंदर लगा हुआ है। अच्छा, तो क्या हम उसे नीचे उतार सकते हैं?
जी सर।
कैसे?
सर वो जो रिमोट में ऊपर वाला बटन है उसको दबाएंगे आप तो ये प्रोजेक्टर नीचे आ जाएगा।
ओह, तो ये बात है, प्रोजेक्टर ऊपर सीलिंग के अंदर। विशाल जी, एक बात बताइए, ये रणवीर, ईशान और कृतिका, ये तीनों भी क्या मीटिंग के वक्त इन्हीं कुर्सियों पर बैठते थे या कहीं पर भी?
जी हाँ सर, जब भी हम मीटिंग लेते थे कॉन्फ्रेंस हॉल में, ये तीनों इन्हीं जगहों पर ही बैठते थे।
इन्हीं तीन कुर्सियों पर बैठते थे। रजत, उतारो इस प्रोजेक्टर को नीचे, खोलो, खोलो इसे पंकज।
वाह रे वाह, इसमें तो गन फिट की गई है, प्रोजेक्टर के अंदर गन लगा के रखी है। मतलब खूनी जानता था कि ये तीनों सब इन्हीं कुर्सियों पर बैठते थे। जैसे इन कुर्सियों पर बैठे, प्रोजेक्टर के गन में से गोलियां चली और काम खत्म।
हाँ सर, ये तीनों बेचारे कहाँ जानते थे कि प्रोजेक्टर के नीचे आते ही और गोलियां चलेंगी और तीनों मारे जाएंगे।
मगर सर, प्रोजेक्टर में गन फिट की किसने?
गन फिट की किसने?
सर, मिंटू हसन कह रहे थे ना कि उन्होंने रणवीर को फोन पर किसी से बात करते हुए सुना था और रणवीर कह रहा था कि आज ही ठीक हो जाना चाहिए।
उसे जल्दी से ठीक करवाओ। कल सुबह 11 बजे मेरी एक बहुत जरूरी मीटिंग है, उसे पहले ये काम हो जाना चाहिए, समझे?
कहीं रणवीर इस प्रोजेक्टर की बात तो नहीं कर रहा था?
हाँ, हो सकता है। मिताली, क्या मीटिंग से पहले किसी ने इस प्रोजेक्टर को हाथ लगाया था? कोई रिपेयर करने आया था?
सर, कल रात को आर्यन और शिमोना आए थे ये पेंटिंग लगाने के लिए। उसी दौरान एक इंजीनियर भी आया था प्रोजेक्टर ठीक करने के लिए।
उस वक्त आप यहाँ थी?
नहीं सर, मैं नहीं थी। रात हो गई थी तो मैं घर चली गई थी। मुझे वॉचमैन ने बताया।
कौन था ये इंजीनियर?
पता नहीं सर, कोई नया इंजीनियर था। वॉचमैन कह रहा था कि पहली बार देखा है।
उस इंजीनियर ने अपना नाम, पता, नंबर तो दिया होगा?
नहीं सर।
कोई नया इंजीनियर जिसका नाम नहीं, पता नहीं, नंबर नहीं। वाह रे वाह, बहुत बड़ी प्लानिंग की इस खूनी ने। पहले इसने प्रोजेक्टर को बिगाड़ दिया, फिर अपने ही आदमी को बुला लिया इसे रिपेयर करने के लिए, इस नए इंजीनियर को, और उसके जरिए उसने ये गन फिट कर दी इस प्रोजेक्टर में। मगर ये इंजीनियर उसी वक्त आया था जिस वक्त आर्यन और शिमोना ये पेंटिंग लगाने आए थे। ओ, तो इसका मतलब है आर्यन और शिमोना ये दोनों का कोई ना कोई कनेक्शन जरूर है इन तीन खूनों के साथ।
सर, ये आर्यन और शिमोना हर जुर्म से पहले अपनी पहचान बदल लेते हैं। शायद इस वक्त भी अपने नए जुर्म के बारे में सोच रहे हैं।
हाँ, तो पता लगाओ ये आर्यन और शिमोना इस बार अपने चेहरे पर कौन सा नया चेहरा लगाने वाले हैं। शशांक और केदार, पता है इस कागज में क्या है?
क्या लिखा है सर?
तुम्हारे अतीत का इतिहास।
कैसा इतिहास?
किस तरह आप लोग बड़ा मगरमच्छ बनकर छोटी मछलियों को खा जाना चाहते हैं, इसका इतिहास। अब तक कुल 15 कंपनियों को आप लोग अपनी कंपनी में शामिल कर चुके हैं, या तो पैसे का लालच देकर या फिर धोखाधड़ी से।
इसमें गलत क्या है सर? हर बिजनेसमैन का एक सपना होता है कि वो अपना कारोबार फैलाए।
हम लोग बस वही कर रहे हैं।
मगर गलत ढंग से कर रहे हैं, गलत ढंग से। ये है वो 7 लोग जिन्होंने तुम्हारे खिलाफ कंप्लेंट दर्ज की है।
पुलिस में, इसमें रणवीर भी है।
सर वो कहते हैं ना कि इंसान जैसे जैसे कामयाब होने लगता है तो उससे जलने वालों की तादाद भी बढ़ने लगती है। ये लोग जलते हैं हमसे सर।
झूठ!
इसलिए बिना वजह ये लोग हमारी तरक्की में बाधा डालने की कोशिश कर रहे थे।
ये लोग झूठ बोल रहे हैं।
क्या तुमने इन लोगों को धमकी नहीं दी कि तुम्हारी कंपनी हमें दे दो? हाँ या ना?
नहीं सर, हमने इन्हें धमकी नहीं दी थी, सिर्फ प्यार से विनती की है।
प्यार से विनती की? सीधे सीधे बता दो, क्यों मारा तीनों को?
यकीन मानिए मेरा सर, हमने इन्हें नहीं मारा।
हाँ सर, हम तो इन्हें जानते भी नहीं है।
जानते भी नहीं? ठीक है, निखिल जरा दिखाओ इन्हें फोटो।
गौर से देखो, पहचानते हो इन्हें?
नहीं सर, हम इन्हें नहीं पहचानते।
ये शिमोना है और ये आर्यन, आपकी तरह 420।
आर्यन और शिमोना, हम ये नाम पहली बार सुन रहे हैं सर।
हाँ सर।
सर मुझे लगता है ये दोनों सच कह रहे हैं, उन तीनों के खून में इनका हाथ नहीं है।
श्रेया, इतनी जल्दी ये कहना ठीक नहीं है, और अगर मान भी लिया कि इन दोनों ने खून नहीं किया तो फिर खून किया किसने? ये खून किसी ऐसे आदमी ने किया है जो अंदर वाला है, अंदर वाला, और जो जानता था कि ये रणवीर, ईशान और कृतिका वहां उस कॉन्फ्रेंस रूम में 11 बजे आने वाले थे।
सर, जिस क्लाइंट के साथ मीटिंग थी, हो सकता है वही हो इस सब के पीछे।
हाँ, मगर विशाल और मिताली इन दोनों ने तो हमें उसके बारे में कुछ नहीं बताया।
सर, हो सकता है उन दोनों को पता ही ना हो कि ये मीटिंग आखिर थी किसके साथ।
हो सकता है।
सर, अक्सर जो बातें साथ वालों को पता नहीं होती हैं, वो बातें उनके ड्राइवर्स को पता होती हैं।
तो ठीक है, ड्राइवर से पूछताछ करो।
एक्सक्यूज मी,
मैं CID से इंस्पेक्टर सचिन हूँ।
आप जरा ये दोनों फोटो देखिए।
क्या ये लड़का और लड़की आपके यहाँ पासपोर्ट बनवाने आए थे क्या?
नहीं सर, ये दोनों तो कभी नहीं आए।
पूरे यकीन से कह सकते हैं कि कभी नहीं आए?
हाँ सर, मैं पूरे यकीन से कह सकता हूँ कि ये नहीं आए।
Thank you.
Welcome.
ये आर्यन और शिमोना है। क्या ये दोनों आपके बैंक में नया अकाउंट खुलवाने आए थे?
आर्यन और शिमोना, एक मिनट सर। नहीं सर, इन्होंने हमारे यहाँ कोई अकाउंट नहीं खुलवाया है।
कोई बात नहीं, ये मेरा कार्ड है। अगर ये दोनों आपके बैंक में आए तो मुझे फौरन इन्फॉर्म कर दीजिए।
Okay sir.
Okay, thanks.
सर, कहीं हमारी तहकीकात की राह गलत तो नहीं है? शायद इस बार आर्यन और शिमोना ने कोई नया अकाउंट खुलवाया ना हो।
नहीं फ्रेडी, ऐसा नहीं हो सकता। आर्यन और शिमोना का जुर्म गणित की गिनती की तरह है। जिस तरह से 3 से पहले 2 का आना तय है, उसी तरह शिमोना और आर्यन का बैंक अकाउंट खुलवाना तय है। एक काम करते हैं, आगे के बैंक चेक करते हैं।
चलो।
मैनेजर साहब।
जी कहिए।
हम लोग CID से।
CID?
जी हाँ, CID। जरा इन फोटो को गौर से देखिए। ये आर्यन और शिमोना, क्या ये आपके बैंक में अकाउंट खुलवाने आए थे?
ये दोनों? हाँ, ये दोनों हमारे अकाउंट खुलवाने आए थे, लेकिन आपको कोई गलतफहमी हो रही है। इनका नाम आर्यन और शिमोना नहीं, रवि और सपना है।
क्या रवि और सपना?
जी हाँ।
ये दोनों 420 इतने धड़ल्ले से अपने नाम बदल रहे जैसे हर शुक्रवार को सिनेमा हॉल में फिल्म बदलती रहती है।
अच्छा, ये उनकी डिटेल्स देख सकते हैं?
जी एक मिनट। हाँ वीरेन, उस फाइल में से रवि और सपना की डिटेल्स लेकर आना। हाँ। ये रहे इनकी डिटेल्स।
सारे जरूरी कागजात और डॉक्यूमेंट्स वगैरह दिख रहे हैं।
हाँ, अकाउंट खुलवाने के लिए जो भी कागजात जरूरी होते हैं वो इन्होंने दिए थे और हमने इन्हें चेक भी किया था, बिल्कुल सही थे। और तो और हमारी एक टीम इनके घर भी जाने वाली है एड्रेस वेरिफिकेशन के लिए।
Address verification?
Address तो यही बताया था ना उन लोगों ने।
Yes sir.
Mister Ravi.
जी बोलिए।
हम लोग ASDC bank से आए हैं आपके घर का वेरिफिकेशन करने। आपने नया खाता खोलने के लिए एप्लीकेशन दिया है ना?
हाँ, आइए।
हाँ
आइए।
बहुत बढ़िया घर बनाया आपने सर। अच्छा, सपना मैम है ना, उनके भी सिग्नेचर्स लगेंगे।
अच्छा हाँ, सपना, सपना।
क्या हुआ रवि?
बड़े अच्छे कलाकार हैं आप लोग। आर्यन को रवि और शिमोना को सपना बुलाते हैं।
मतलब?
आप लोगों का खेल खत्म हो चुका है मिस्टर आर्यन और मिस शिमोना।
कौन हो तुम लोग और हमारा असली नाम कैसे जानते हो?
अरे भैया सुनो, जिस स्कूल में तुम पढ़ते हो ना उसके हम लोग हेडमास्टर्स रह चुके हैं और तुम्हारे जैसे 420 हमारे जेब में लेके घूमते हैं हम लोग।
देखो देखो, मुझसे पंगा मत लो, बहुत खतरनाक आदमी हूं मैं।
CID से खतरनाक तो नहीं हो सकते ना?
CID?
अरे कहाँ जा रहे? तो हो रहा, थोड़ा और तेज रह सर। ओवरटेक कर। 12। कहाँ भाग रहे? क्यों किया ये सब?
हाँ, ये सच है कि पेंटिंग के बहाने ही हम लोगों ने प्रोजेक्टर में गन फिट करी थी।
2.5 करोड़ रुपए तो तुम लोगों को वैसे ही मिलने वाले थे, फिर तीन तीन खून करने की क्या जरूरत थी?
क्योंकि अगर हम उनका खून नहीं करते तो वो हमारा खून कर देते।
वो कौन?
सर वो पिछले महीने हमने एक आदमी को चूना लगाने की कोशिश करी जो हमारे जाल में फंसा ही नहीं।
हाँ, तो मैं कैसे यकीन कर लूं कि जो जेवरात आप हमें बेचना चाहते हैं वो सब असली हैं और राजा महाराजाओं के वक्त के हैं?
अगर आपको हमारे ऊपर यकीन नहीं तो ये रहा उसका प्रमाण पत्र। ये मिस्टर अभिमन्यु, उस राजघराने के वारिस, उनका नाम और नंबर इसी में।
और वैसे भी अगर आपके बॉस को हम पर यकीन नहीं होता तो नीलामी में 5 करोड़ रुपए की बोली क्यों लगाते?
ठीक है, बिना भरोसे के कोई भी सौदा पक्का नहीं हो सकता है। ये लीजिए अपनी रकम।
Thank you.
शुक्रिया।
Thank you.
Hello, क्या? अरे पकड़ो इन्हें! अरे सब नकली है! अरे जेवरात नकली है, पकड़ो!
ओ, तो उन लोगों ने सोचा कि तुम्हें पुलिस के हवाले करने की बजाय क्यों ना तुमसे एक जुर्म और कराया जाए।
सर, हम तो खून करने के बारे में सोच भी नहीं सकते। हम लोगों से पैसे लेते, उनकी जानें नहीं लेते।
खून करने से इतना ही परहेज था तो क्यों साथ दिया उन लोगों का? CID के पास आना चाहिए था तुम लोगों को। कहाँ पकड़े गए थे तुम दोनों?
सर वो होटल रिज में।
Hotel Ritz?
Excuse me.
आइए सर, आप डिलक्स रूम एसी लेंगे या नॉन एसी सर? CID, क्या बात है सर, सब ठीक तो है ना?
ठीक तो कुछ भी नहीं है। इन तीनों को जानते हो?
नहीं तो सर।
नहीं पहचानते?
मैं नहीं पहचानता सर।
बोला आपने मैनेजर को।
अरे वो रहे मैनेजर साहब, जल्दी आइए, CID वाले आए हैं।
क्या हुआ सर?
इन फोटोज को जरा ध्यान से देखिए। ये रणवीर, ये आर्यन और ये शिमोन। जरा डिटेल चेक करके बताइए, क्या ये आपके होटल में आए थे?
ठीक है सर।
नहीं सर, ये नाम के लोग तो हमारे होटल में कभी नहीं आए।
शायद नाम बदल के रह रहे हो।
सर नाम बदल के आए होंगे तो पता नहीं, लेकिन पहले इन्हें इस होटल में आते हुए कभी नहीं देखा सर, जहां तक मेरा ख्याल है।
जहां तक आपका ख्याल है। हेलो, हाँ जरा अंदर आना तो।
हाँ साहब।
अच्छा ये बताओ कि रणवीर साहब यहाँ इस होटल में अक्सर आते थे?
हाँ साहब, हफ्ते में 2-3 बार आ ही जाते थे किसी से मिलने।
सुन लिया मैनेजर साहब आपने, कमाल की याददाश्त है आपकी। जो ग्राहक अक्सर आपके होटल में आते हैं आप उन्हें भी भूल जाते हैं।
जी वो
क्या हुआ, आपकी जुबान क्यों लड़खड़ाने लगी? हाँ
सर जबान नहीं सर।
क्या छिपा रहे हैं आप हमसे? हाँ
सर कुछ भी नहीं छुपा रहा हूं मैं।
हेलो, हाँ सर। क्या? ओह तो ये बात है। हाँ सर, मैं होटल रिट्स में ही हूँ, मैं खाली होकर आपको फोन करता हूँ। Okay okay.
क्या हुआ?
शिमोना और आर्यन ने अपना गुनाह कबूल कर लिया है। 10 दिन पहले इसी होटल में एक ज्वेलरी एग्जीबिशन हुआ था, जिसमें फिर से उन लोगों ने एक बार किसी को बेवकूफ बनाने की कोशिश की, लेकिन नाकामयाब रहे। अब क्या कहना है आपका मैनेजर साहब? हाँ,
हम लोगों को माफ कर दो सर, किसी ने हम लोगों को पैसे दिए थे ताकि आप लोगों के सामने मुंह ना खोले।
अब मुंह खोलने का समय आ गया है। अब ये बताओ कि ये पैसे तुम्हें किसने दिए थे और रणवीर इस होटल में किससे मिलने आता था?
सर वो।
बोलो।
निखिल, इस वॉचमैन को ठीक तरह से समझा दिया है ना?
हाँ सर समझा दिया, लेकिन थोड़ा डरा हुआ है।
सर ये जो कोई भी है जो आर्यन और शिमोना को फंसा रहा है बहुत चालाक है। वो खुद तो कभी सामने नहीं आया, उसने अपना सारा काम अपने स्टाफ के जरिए करवाया।
हाँ श्रेया, पर अब इस चेहरे का मुखौटा ज्यादा देर तक नहीं रहेगा। बहुत जल्द हम इसके जुर्म के खेल का पर्दाफाश कर देंगे।
सर नाम लिया और मुजरिम हाजिर।
ये घर की सारी लाइटें ऑन क्यों हैं? कौन है? कौन है वहां पर? नीचे आओ।
अरे क्या हाल है विशाल भाई, कैसे हो? दांत का दर्द कैसा है? मैंने कहा था ना आपको 2 बार ब्रश करना, सोने के बाद उठने से पहले।
तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
क्या आप मुझे देख के खुश नहीं है?
तो जरा पलट के इस तरफ देखो, शायद हमें देख के कुछ खुशी मिल जाए आपको। अरे
सर आप लोग यहाँ पर मेरे घर में? क्या खूनी का पता चल गया सर?
हाँ, पता चल गया। तो हमने सोचा कि खुद चल के अपने हाथों से उसका जबड़ा हिला दे।
जबड़ा हिला दे सर? तो उसके लिए तो आपको खूनी के घर में होना चाहिए, फिर भला आप यहाँ मेरे घर में क्या कर रहे हैं?
अपना एक गाल जरा यहां लाना। अरे
सर आपको मुझ पर शक है?
शक नहीं, पूरा यकीन है।
सर
कहाँ जा रहे हो विशाल बाबू? अपनी कंपनी का शेयर छोड़ चल।
मेरे मिट्ठू, अब एक अच्छे तोते की तरह चुपचाप सच बताना शुरू करते हैं, समझा? बोल।
सर ये सच है कि मैंने रणवीर, ईशान और कृतिका के खून में साथ दिया था, पर सर मैंने उनके खून की साजिश नहीं रची थी सर।
तुमने नहीं रची?
नहीं सर।
तो फिर किसने रची?
मुझे नहीं मालूम सर वो कौन है, मैं उससे कभी मिला भी नहीं सर। सर वो हमेशा अपने वकील को भेजता था मुझसे बात करने के लिए।
सर लगता है हमें गुमराह करने के लिए कहानियां बना रहा है। उन तीनों की मौत के बाद सारी दौलत तो इसकी हो गई। इसके पास सबसे ठोस वजह थी उनको मारने की।
नहीं मैम, सर वो चाहता था कि मैं इस कंपनी को दिवालिया घोषित कर दूं और उसके बाद इस कंपनी को एक नकली फर्म में बेच दूं, ताकि वो बाद में उस नकली फर्म से कंपनी को वापस खरीद ले।
बहुत लंबी प्लानिंग की थी खूनी ने।
हाँ सर।
अब तुम एक काम करो, उस वकील को फोन लगाओ और उससे वो कहना जो अब हम तुम्हें बताएंगे। हैं?
विशाल, आखिर कौन सी ऐसी जरूरी बात थी जो तुम इस अनजान जगह पे कर रहे हो? अगर तुम चाहते तो ये बात ऑफिस में भी हो सकती थी।
सुरेश जी बात बहुत जरूरी थी, इसलिए मुझे आपको यहाँ बुलाना पड़ा।
कौन सी जरूरी बात थी?
सुरेश जी, रणवीर ने ये कंपनी हमें बेचने से पहले किसी और को बेच दी है। अब इस कंपनी को बेचने का हक हमारे पास नहीं है।
एक मिनट, एक मिनट, क्या कहा आपने? इस कंपनी को बेचने का हक आपके पास नहीं?
हाँ, मैं सच कह रहा हूँ। रणवीर ने बाकी सारे पार्टनरों के साथ गद्दारी की और इस बात की भनक तक नहीं लगने दी किसी को।
अच्छा ये बताओ, इस कंपनी के नए मालिक का नाम क्या है?
हम हैं।
वकील साहब को हमारा प्यार भरा नमस्कार।
अपना प्यार भरा नमस्कार रखो अपनी जेब में, और अगर अपनी भलाई चाहते हो तो चुपचाप ये कंपनी उसको दे दो जिसका इस कंपनी पे पूरा पूरा हक है।
सुखी जी, हम तो इतने प्यार से बात कर रहे हैं इनसे और ये हमें धमकी दे रहे हैं।
वो क्या है ना मनप्रीत, ये लातों के भूत हैं, बातों से नहीं मानेंगे।
ठीक कहा तुमने, बिल्कुल ठीक। इसीलिए आज मैं तुम दोनों को ऊपर भेजने का इंतजाम कर कर आया हूं। किसी को पता भी नहीं चलेगा कि ये कंपनी कभी किसी और के नाम पे हुई थी। सर मैं अब है कृतिका का हस्बैंड।
ऐसे कैसे भून दोगे? क्या समझ रखा है हमें? घर नीचे रखो, पहले CID को तो आने दो।
CID आए पहले मैं तुम्हें मार देता हूं।
चुप! कहानी तो अब तुम्हारी खत्म होगी फांसी के फंदे पर। चल।
कहां भाग रहे हो अभय बाबू? अभी तो तुम्हें अपने जुर्म कबूल करना बाकी है।
तीन तीन खून करके पेट नहीं भरा तो और दो खून करने चले थे, हा?
और खून करूंगा मैं, और करूंगा। जो भी मेरे और मेरी कंपनी के बीच में आएगा वो सबको मरना पड़ेगा। गद्दारी की थी मेरी पत्नी कृतिका ने मेरे साथ।
कैसी गद्दारी?
मैंने कृतिका, ईशान और रणवीर को पार्टनर बनाया था अपनी कंपनी में ताकि वो तीनों मेरी मदद कर सके बिजनेस में, पर उन तीनों ने मिलकर मेरा ही पत्ता काट दिया मेरी कंपनी से। और ये विशाल जिसे मैंने लाया था, इसका हिस्सा मुझसे भी ज्यादा है मेरी कंपनी में।
और इसलिए तुमने विशाल को अपने साथ मिला लिया और प्लान बनाया रणवीर, ईशान और कृतिका को मारने का, है ना? क्यों विशाल? फिर तुमने आर्यन और शिमोना की मदद ली और कॉन्फ्रेंस रूम के प्रोजेक्टर में वो मैकेनिज्म फिट कर दिया और ये बेचारे तीनों के तीनों मारे गए। तुम्हें पता था कि तीनों मरने के बाद इनका सारा हिस्सा विशाल को मिलेगा और विशाल कंपनी का मालिक बनेगा और फिर किसी भी तरह से तुम विशाल से कंपनी हथिया लोगे, क्यों, है ना?
हाँ, और क्या करता मैं, क्या करता मैं? अपनी खोई हुई कंपनी पाने के लिए यही एक रास्ता था मेरे पास।
पर अफसोस अभय जी, तुम्हारा ये रास्ता फांसी के फंदे पर जाके खत्म होता है, फांसी के फंदे पर। और विशाल तुम भी नहीं बच सकते, क्योंकि मुजरिम का साथ देने वाला भी उतना ही बड़ा मुजरिम होता है।
ले जाओ इन्हें।
चलो
सर मुझे माफ कर दीजिए सर, सर मुझे माफ कर दीजिए सर, सर सर मैंने कुछ नहीं किया सर, मुझे माफ कर दीजिए।
चलो चलो, तो सॉल्व हो गया।
हाँ रजत, ये केस तो सॉल्व हो गया, मगर वो तीनों कहाँ हैं? मिंटू, हसन, सुखी, मनप्रीत, उन तीनों ने भी बहुत मदद की हमारे इस केस में।
पता नहीं कहाँ है सर, उनकी कोई खबर ही नहीं।
अच्छे बच्चे हैं, बता रहे थे मंजिल के बहुत करीब पहुंचने वाले हैं। 26 तारीख, 26 तारीख बजाते रहो। अच्छे बच्चे तो 26 तारीख को बजाते रहो। मिंटू, हसन, सुखी और मनप्रीत बजाते रहो।
ये शनिवार रविवार के बाद सोमवार कैसे आ जाता है?
अरे यार, सोमवार का दिन बहुत ही भारी दिन होता है कि 2 दिनों के छुट्टी के बाद तो ऑफिस आने का दिल ही नहीं करता मेरा।
वरुण इतनी जल्दी ऑफिस आ गया, इतनी सुबह सुबह? आज तो सबकी शामत आने वाली है।
अरे तुम सब लोग इतने जल्दी, वो भी सोमवार के दिन पे? चक्कर क्या है?
हमारी चोट अपनी बता, तू इतनी सुबह सुबह वरुण के केबिन में क्या कर रही थी? <laughs>
वो कुछ नहीं, वरुण ने मुझे कुमार बिल्डर का ऑडिट करने के लिए बोला था।
ओह
छुट्टियों में मैंने काम पूरा कर दिया, बस फाइल रखने गई थी।
सुनिधि प्लीज अच्छी बच्ची बनना बंद करो, नहीं तो तुम्हारी वजह से बॉस के सामने हम सबका इंप्रेशन तो डाउन हो जाएगा। <laughs>
सुनो, तुम यही रुको।
बाबू है?
कौन है भाई जो बाबू को नाम से बुला रहा है?
बाबू भाई कोई सूट बूट में आपसे मिलने आया है।
क्या नाम है उसका?
नाम क्या है?
कह दो शिखर।
शिखर।
बाबू किधर है?
ओ शिखर सर, आप और अपने चौल में? भाई अब तो अपने एरिया का भाव 3 से 5 हजार रुपए स्क्वायर फीट बढ़ जाएगा।
मैं यहां तुम्हारे बकवास जोक सुनने नहीं आया हूं बाबू।
पता है काय को आयला है, टेंशन क्यों ले रहे हो? सब हो जाएगा।
अरे खाक हो जाएगा। 3 दिन हो गए और वरुण अभी तक जिंदा है।
जिंदा इसलिए है क्योंकि इसकी सांसें अभी चल रही हैं, लेकिन आज शाम को इसकी सांसों का स्टॉक खत्म कर दिया जाएगा।
पक्का आज तुम उसे मार डालोगे ना?
मार डालोगे नहीं बोलने का, धरती का बोझ कम करने का, ऐसा बोलने का।
Good morning.
Good morning boss.
Very good morning. Hi sweetheart.
Sweetheart मत कहो मुझे।
तो क्या कहूँ मेरी जान?
सॉरी कहो।
सॉरी बेबी, किसी काम में अटक गया था यार, इसलिए ऑफिस आने में लेट हो गया।
अच्छा, काम इतना इम्पोर्टेंट था कि मेरे मिस कॉल का रिप्लाई करने के लिए भी टाइम नहीं था।
सुनिधि, मैं बहुत दिनों से तुमसे कुछ बात करना चाहता हूँ, उस बारे में जो हम इस ऑफिस में करने की सोच रहे हैं। सुनिधि, ये काम इतना आसान नहीं है जितना हम सोच रहे थे। वो लोग बहुत खतरनाक लोग हैं, उनकी पहुंच बहुत ऊपर तक है।
लेकिन
मेरी बात खत्म होने दो, हमारी जान को खतरा है। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से तुम्हें कुछ हो। तुमसे बहुत प्यार करता हूँ।
वरुण, तुम क्या बोल रहे हो, मुझे समझ में नहीं आ रहा है।
मैं जानता इन लोगों से तुम्हें बचाने का एक ही रास्ता है।
वरुण, क्या कर रहे हो तुम ये? वरुण रुक जाओ। वरुण मैं कह रही हूँ रुक जाओ।
वरुण सर ने तो अपने आप को फांसी लगा ली।
लेकिन हमने तो गोली की आवाज सुनी थी।
मुझे लगता है CID को बुलाना चाहिए। Hello CID?
देख के ऐसा लगता है कि सुसाइड का केस है ये।
नहीं सर, मतलब हाँ सर, देखने से सुसाइड का ही केस लगता है, लेकिन जो हम लोगों ने सुना वो कुछ और ही था।
क्या सुनाई दिया था?
सर, गोली चलने की आवाज।
क्या गोली चलने की आवाज?
जी।
डॉक्टर साहब, इसे गोली लगी?
दे दिया। इस आदमी के शरीर पे तो गोली का कोई निशान नहीं, बल्कि इसके गले पर इस रस्सी के फंदे का निशान है। मुझे तो लगता नहीं कि यह आदमी गोली से मरा।
इस कैबिन में गन मिली?
नहीं सर।
डॉक्टर साहब, कहीं पे भी गन पाउडर का निशान?
नहीं, गन पाउडर तो जरा भी नहीं मिला।
कैबिन में ना गन मिली है, ना ही गन पाउडर मिला है, और ना ही शरीर पे कोई गोली का निशान। तो फिर इन लोगों ने गोली चलने की आवाज कैसे सुनी?
सर मुझे तो लगता है कि इन लोगों ने टायर फटने की आवाज सुनी होगी और ऐसा लगा कि गोली चली होगी।
पंकज, ये अकाउंटेंसी फर्म का ऑफिस है यार, कोई गैराज नहीं है जहां पर मोटरें ठीक होती हैं।
सर ये केस तो काफी पेचीदा लगता है।
पेचीदा तो है। इन लोगों ने गोली चलने की आवाज सुनी है और वरुण की मौत हुई है फांसी लगने से। सबके पीछे राज क्या हो सकता है?
ऑस्ट्रेलिया जाना है।
कितने लोग?
मैं अकेली हूँ और आज ही जाना है मुझे।
मैडम ये ऑस्ट्रेलिया है, अमृतसर नहीं कि टिकट लिए और बैठ लिए। वीजा एप्लीकेशन करनी पड़ती है और उसमें कम से कम 15 दिन लग जाएंगे।
15 दिन? नहीं नहीं, मुझे किसी भी हालत में आज ही ऑस्ट्रेलिया जाना है। मैं फ्लाइट के 3 गुना पैसे देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मुझे आज ही ऑस्ट्रेलिया जाना है।
ऐसे भी क्या जल्दी है देश छोड़ने की?
CID, आप यहाँ?
अरे हमारा सवाल आपने हमसे ही पूछ लिया, खैर तो जवाब भी दे दीजिए। आप यहाँ क्या कर रही हैं?
आपको कैसे पता मैं यहाँ हूँ?
आपके माथे पर पसीना और आपके डरे हुए चेहरे की वजह से हमें आप पर शक हुआ।
सर, मैं कसम खा के बोल रही हूँ, मैं निर्दोष हूँ।
<laughs> आज पहली बार किसी निर्दोष को मुजरिम की तरह भागते हुए देखा है।
हाँ, अगर आप वाकई में निर्दोष हैं तो फिर आप ऑस्ट्रेलिया क्यों जा रही हैं हमेशा के लिए?
डर की वजह से।
किस बात का डर?
जब हकीकत का पता चलता तो सब मुझ पे ही शक करते वरुण के मौत के बारे में।
किस हकीकत की बात कर रही हैं आप?
वरुण ने अपनी सारी जायदाद मेरे नाम कर दी थी।
क्या? लेकिन वो ऐसा क्यों करेगा? क्या रिश्ता था तुम दोनों के बीच में?
वरुण और मैं एक दूसरे से प्यार करते थे, लेकिन ऑफिस में ये बात किसी को पता नहीं थी।
प्यार करना कोई जुर्म तो नहीं है, पर आपने ये बात सबसे छुपाई क्यों?
हमारे बॉस की वजह से। शिखर जी ने रूल बनाया था कि ऑफिस में कोई स्टाफ आपस में रिश्ता नहीं बनाएगा, और अगर ऐसा कोई करता है तो दोनों को काम से निकाल दिया जाएगा।
चलो ये बात तो समझ में आ गई, पर वरुण ने आत्महत्या की थी फांसी लगा के, तो आप पर शक कैसे जाएगा?
फांसी का मुझे पता नहीं, लेकिन वरुण ने मेरे सामने अपने आप को गोली मारी थी।
अगर वरुण ने अपने आप को गोली मारी होती तो उसके ऑफिस के कैबिन में गन मिली होती, गन पाउडर मिलता, पर वहां पे हमें ऐसा कुछ भी नहीं मिला। आप अभी भी हमसे कुछ छुपा रही हैं। सच सच बताओ, वरना हमें आपको इसी वक्त गिरफ्तार करना पड़ेगा।
नहीं सर, एक्चुअली वरुण और मैं रोज ऑफिस में वीडियो चैट करते थे। वो अपने कैबिन से और मैं अपने डेस्क से। उस दिन भी जब हम वीडियो चैट कर रहे थे वो बहुत डिस्टर्ब था। उसने अचानक गन निकाली और अपने आप को मार दिया। ऑफिस में गोली की आवाज सबने सुनी, लेकिन जब हम सब उसके कैबिन में पहुंचे तो वो फांसी से लटक रहा था। ये देख के मैं भी बहुत चौंक गई।
तुमने उसे गोली चलाते हुए देखा?
सर, मुझे तो लगता है ये झूठ बोल रही है। हमें इनके वीडियो चैटिंग की रिकॉर्डिंग चेक करनी चाहिए।
बड़ी वीडियो चैटिंग इंटरनेट द्वारा लाइव होती है, उसकी कोई रिकॉर्डिंग नहीं होती। जब तक ये केस खत्म नहीं हो जाता आप शहर छोड़ के कहीं भी बाहर नहीं जा सकती। और अब इस केस खत्म करने का रास्ता फॉरेंसिक लैब से ही मिलेगा।
क्या हुआ, इतनी परेशान क्यों हो?
यार परेशान नहीं हूं तो क्या करूं यार?
अरे मैंने क्या किया यार?
तूने कुछ नहीं किया सालुंखे, बात यहां पर है इस वरुण की मौत के साथ। वरुण के ऑफिस वालों ने गोली चलने की आवाज सुनी, उसके बाद जब वो अंदर गए तो उन्होंने देखा कि वरुण रस्सी से लटका हुआ था। बाद में पता चला कि वरुण का सुनिधि के साथ अफेयर है। सुनिधि इसी के ऑफिस में काम करती थी। अब वरुण साहब ने अपनी पूरी जायदाद इस सुनिधि के नाम पर कर दी और सुनिधि ने क्या किया, वो देश से भागने के चक्कर में थी।
अरे कमाल है यार, जब वरुण ने अपनी सारी जायदाद इस सुनिधि के नाम कर दी और खुद आत्महत्या कर रहा था, तो फिर सुनिधि को देश छोड़कर भागने की जरूरत क्या थी यार?
गड़बड़ वहीं पर है ना सालुंखे। सुनिधि के मुताबिक वो उस वक्त इस वरुण के साथ वीडियो चैटिंग कर रही थी, लाइव वीडियो चैटिंग, और उसने अपनी आंखों से देखा है इसे अपने आप पर गोली चलाते हुए।
बड़ी अजीब लड़की है, वरुण से प्यार भी करती थी और अपने आंखों के सामने उसे आत्महत्या करते हुए भी देख रही थी।
बात यह है कि सुनिधि का दावा है वीडियो चैटिंग करते समय उसने वरुण को खुद पर गोली चलाते हुए देखा और गोली की आवाज ऑफिस के पूरे स्टाफ ने सुनी थी।
कमाल है। एक बात बताओ, एक आदमी एक ही समय में दो अलग अलग तरीकों से आत्महत्या कैसे कर सकता है यार?
वही तो सालुंखे साहब, फांसी पे लटक गया और अपने आप को गोली भी मार ली।
यार ये तो बड़ा कंफ्यूजन है।
सालुंखे, तू यकीन के साथ कह सकता है कि वरुण ने आत्महत्या ही की है, आत्महत्या?
देखो बॉस, मैंने वरुण की लाश की अच्छी तरह से जांच की है और इसकी लाश की जांच करने के बाद मैं इस निष्कर्ष पर पहुंचा हूं कि वरुण की मौत ऑक्सीजन की सप्लाई बंद हो जाने की वजह से हुई है।
तुम्हें सीधा क्यों नहीं कहता कि फांसी पर लटकने की वजह से मौत हुई है?
शायद।
शायद का क्या मतलब है? हाँ या ना में जवाब नहीं दे सकता है
देखो बॉस, विश्वास के साथ मैं सिर्फ यह बता सकता हूं कि वरुण को गोली नहीं लगी है, बस।
तो फिर क्या लगी है?
अब ये फांसी पर लटकने की वजह से मरा है या कैसे, ये मैं विश्वास के साथ नहीं बता सकता हूं।
लेकिन सालुंखे साहब, ये वरुण के गले पे जो फंदे का निशान है, इससे तो हमें कुछ पता चल सकता है ना।
बात इतनी सीधी और आसान नहीं है फ्रेडी। देखो, ये भी हो सकता है कि किसी ने इसका गला दबा दिया हो पहले किसी कपड़े से, इसका दम घुट गया और ये मर गया, और फिर इसके मर जाने के बाद इसकी लाश को ले जा करके रस्सी से लटका दी। गले पर निशान तो वैसे ही आएंगे रस्सी के, अगर ये खुद आत्महत्या करने के लिए फंदा लगाए या कोई इसे मरने के बाद लटकाए, गले पर तो वैसे ही निशान आने वाले हैं।
मौत ऑक्सीजन की कमी की वजह से हुई है, ऑक्सीजन के कमी की वजह से। तो क्या वरुण का दम घुट गया या घोटा गया?
आत्महत्या या खून?
सर कुछ पता चला सर वरुण का असली कातिल कौन है?
हम अभी तक ठीक से ये तय नहीं कर पा रहे हैं कि ये खून है या आत्महत्या, लेकिन किसी भी हाल में हम इस केस के तय तक पहुंचकर ही रहेंगे। और अगर वरुण का खून हुआ था तो असली खूनी को सजा दिलाकर ही रहेंगे।
और इसके लिए हमें आपकी मदद चाहिए।
हाँ हाँ, लेकिन कैसी मदद?
आप हमें ये बताएंगे कि जब आप लोग सुबह ऑफिस में आए तो क्या हुआ, और प्लीज हाँ, थोड़ा डिटेल में बताइएगा।
जी मैं आपको बताती हूँ। आज सुबह जब हम ऑफिस आए तो थोड़ी देर बाद वरुण आया। आते के साथ सीधे वो अपने केबिन में चला गया।
इसके साथ कोई और भी था?
नहीं, उसके साथ कोई नहीं था, वो अकेला था।
अरे वरुण सर ने तो खुद को फांसी लगा ली।
लेकिन हमने तो गोली चलने की आवाज सुनी थी।
मुझे लगता है CID को बुलाना पड़ेगा।
वरुण को नीचे उतारो जल्दी।
हाँ हाँ आओ।
कम ऑन फास्ट। जरा प्लीज संभाल के।
तो आप सबने वरुण की लाश को नीचे उतारने के लिए टेबल का सहारा लिया?
जी सर।
अच्छा, जब आप सब लोग यहाँ इस कैबिन के अंदर आए तब यहाँ पे हालत कैसी थी? मेरा मतलब है ये सामान बिखरा हुआ था, उथल पुथल हुई थी, या फिर ये टेबल जो यहाँ पर है अपनी जगह पे नहीं थी कुछ?
नहीं सर, सब सामान ठीक ठाक था, लेकिन ये टेबल उस दीवार की तरफ कुछ ज्यादा ही सरका हुआ था।
सर, सालुंखे साहब कह रहे थे कि वरुण के नाखून के नीचे से उन्हें लकड़ी के और लकड़ी के पॉलिश के कुछ अंश मिले थे।
पंकज, जरा टेबल के ऊपर और नीचे देखना, कोई निशान मिलते हैं क्या?
सर, यहाँ पे नाखूनों के निशान है, ऐसा लग रहा है किसी ने खरोचा है।
हाँ? नाखून के निशान? ओह, पंकज बाहर आ जाओ। इसका मतलब है शायद वरुण यहाँ इस चेयर पे बैठा होगा ऐसे, और खूनी ने पीछे से हमला किया, गला दबा के मारने की कोशिश की होगी, मगर वरुण ने अपने आप को बचाने के लिए इस टेबल को ऐसे पकड़ा, ऐसे खींचा होगा, और उसी टाइम उसके नाखून के निशान टेबल के नीचे आ गए।
सर, इसका मतलब पहले खूनी ने वरुण को यहाँ पे गला घोट के मारा, फिर इस रस्सी पे सीलिंग से लटका दिया।
सर, ये वरुण एक अकाउंटेंट था। एक अकाउंटेंट को इस तरह से मारने का कारण क्या हो सकता है?
मारने का कारण पता चल जाए तो ये राज अपने आप सुलझ जाएगा। अच्छा, वरुण को कौन मार सकता है? आप लोगों को किसी पे शक है?
नहीं सर।
नहीं सर,
नहीं सर,
कोई शक नहीं।
हम लोगों को इस बारे में कोई जानकारी नहीं।
इस अकाउंटेंसी फर्म का मालिक कौन है?
मिस्टर शिखर।
मिस्टर शिखर
जी।
शिखर से मिलना पड़ेगा। पंकज, मिस्टर शिखर को जल्द से जल्द पूछताछ के लिए ब्यूरो बुलाओ।
वरुण एक बहुत खास लड़का था, मेरा सबसे होनहार स्टाफ, और मेरा बहुत भरोसा था उस पर सर।
एक बात बताओ, वरुण की जब मौत हुई तब तुम कहां थे?
वो ऐसा है सर, मेरी एक बहुत ही खास मीटिंग थी अर्जेंट, और मैं उसमें व्यस्त हो गया था। लेकिन मुझे बहुत शौक लगा सुनकर कि वरुण ने आत्महत्या कर ली है।
आपसे किसने कहा कि वरुण ने आत्महत्या की है?
सर मैंने तो यही सुना कि उसने रस्सी से लटका के खुद को मार दिया, तो मैंने समझा कि उसने आत्महत्या ही की होगी। मैं कुछ गलत कह रहा हूं सर?
हमें शक है कि उसका खून किया गया था।
अरे शिखर जी, आपको तो पसीना आ गया, क्यों आप इतने नर्वस क्यों हैं?
नहीं नहीं सर, कैसी बात कर रहे हैं आप? मैं नर्वस कहाँ हूं सर? मैं तो पहले ही आपसे कहा कि वरुण बहुत ही अच्छा लड़का था, और ये सारी बातें आप स्टाफ से भी पूछ सकते हैं, वो सब उसे पसंद करते थे। अब मैं नर्वस नहीं हूं सर, बस थोड़ा सा परेशान हूं मैं।
अच्छा, वरुण का कोई खास दुश्मन जो उसकी जान लेना चाहता हो?
नहीं सर, मैंने आपसे पहले कहा ना कि वो बहुत ही अच्छे दिल का लड़का था, उसका कोई दुश्मन कैसे हो सकता है? वो तो सिर्फ अपने काम से काम ही रखता था, इसलिए मैं हर साल उसे प्रमोशन देता था।
शिखर जी, कहीं ऐसा तो नहीं कि आपके किसी क्लाइंट ने ही वरुण को मारा? नहीं, मेरे कहने का मतलब है कि आपकी कंपनी के सारे बड़े क्लाइंट्स वरुण ही संभालता था ना, है ना?
ये तो मुमकिन नहीं लगता मुझे, क्योंकि मैंने कभी किसी क्लाइंट को वरुण पर नाराज होते नहीं देखा, और इनफैक्ट वो तो रिक्वेस्ट करते थे कि वरुण ही उनका अकाउंट संभाले।
अच्छा, तो फिर अगर आपके किसी क्लाइंट ने वरुण को नहीं मारा और भी किसी ने नहीं मारा, तो फिर किसने मारा होगा वरुण को? किसने मारा होगा? शिखर जी।
जी सर।
घबराइए मत, आपके सबसे अजीज, सबसे अच्छे एम्प्लॉय के खूनी को हम जरूर पकड़ लेंगे।
जी जी जी, जी जी sir, thank you sir.
घबराइए मत। आप जा सकते।
Thank you sir.
शिखर इस ऑफिस का मालिक है, उसे अपने ऑफिस में चोरी छुपाने की क्या जरूरत थी?
हाँ सर, वो भी इतनी रात में जब पूरा का पूरा ऑफिस खाली है। वरुण के केबिन में क्यों घुसा वो? जरूर कुछ ना कुछ गड़बड़ है सर।
कैबिन तो खाली है।
सर उसे तो हमने केबिन में आते हुए देखा था।
निखिल, खिड़की चेक करो।
सर, खिड़की अंदर से बंद है।
सर मतलब ये केबिन से बाहर नहीं गया है?
फिर गया कहाँ? काम करो, कैबिन की तलाशी लो, यही कहीं होना चाहिए। आवाज कहाँ से?
अंदर से सर।
अरे लुका छुपी खेल रहे हो हमारे साथ?
मैंने कुछ नहीं किया है, मैं सच में मैंने कुछ नहीं किया।
अरे बाहर आओ, बाहर आओ।
मैंने कुछ नहीं किया सर, सच में।
Chloroform, suicide note.
मैंने सच में कुछ नहीं किया, मैं कसम खा के बोल रहा हूँ, मैंने कुछ भी नहीं किया है।
अच्छा, वरुण का खून करके उसे आत्महत्या दिखाना चाहते थे, क्यों?
नहीं, असल में वरुण को मेरे राज के बारे में मालूम पड़ गया था।
कौन सा राज?
ये छुपी हुई दीवार का और उसके बीच खुफिया फाइलों का। दरअसल मैंने अपने क्लाइंट्स के अकाउंट में से लाखों रुपए गबन किए और उसे मालूम पड़ गया था। वो मेरा पर्दाफाश करना चाहता था, इसलिए मैंने उसके मारने की सुपारी बाबू को दे दी।
ले जा। तो वरुण का खून बाबू ने इस तरह से प्लान किया था। बाबू।
बारिश में भागते भागते भीग गया होगा। हाँ? चल ब्यूरो चल, वहां सुखाते तुझे।
तो ये इनाम देते हो अपने कंपनी के सबसे अच्छे एम्प्लॉय को? हैं? मालिक हो ना तुम, एक्टर बनो एक्टर। देखा कैसे मातम मना रहा था वरुण के मौत का।
Sir I am very sorry sir, मैं उस दिन मेरा दिमाग ही खराब हो गया था।
तुम्हारा दिमाग खराब हो गया था और तूने मेरा भी दिमाग खराब कर दिया।
कोई दूध पीते बच्चे नहीं हो तुम। पैसे लिए थे तुमने शिखर से वरुण का खून करने के लिए।
साहब, मैंने किसी का खून नहीं किया है।
झूठ मत बोलो। वरुण के कैबिन से हमें क्लोरोफॉर्म की बोतल और सुसाइड नोट मिला है। उसकी लिखावट तुम्हारी हैंडराइटिंग से मैच करती है।
मैं सच कह रहा हूं साहब, मैं उस रात वरुण को मारने गया था, लेकिन मेरा खुद प्लान था कि उसका गला दबा के उसको लटकाऊं, लेकिन जब मैं उसको मारने गया तो वो पहले से मरा हुआ था, उसकी लाश लटक रही थी साहब।
कहानी बनाना बंद, बंद करो कहानी बनाना।
साहब मैं सच कह रहा हूं, मैंने तो किसी नकाबपोश आदमी को खिड़की से बाहर ऊपर भागते हुए देखा था,
वरुण के ऑफिस से जाने से पहले उसकी जान चली जाएगी। पहले ये क्लोरोफॉर्म सुंघा के उसको बेहोश करूंगा और इस सुसाइड लेटर उसकी टेबल पे रख दूंगा। वाह वाह बाबू वाह, क्या आइडिया है। किसी को शक भी नहीं होगा कि वरुण का खून तूने किया है। क्या बात है।
पर साहब मैं उसका चेहरा नहीं देख पाया था।
सर मैं मानता हूं कि मैंने बाबू को वरुण को मारने के लिए सुपारी दी थी, लेकिन बाबू ने वरुण को मारा तो नहीं। मैं छूट जाऊंगा ना सर?
मैं छूट जाऊंगा ना? खून नहीं करवाया तो क्या हुआ? खून की साजिश तो रची थी ना, उसकी सजा तो तुम्हें मिलेगी, समझे?
सर, वो नकाबपोश कौन था उसका पता लगाना पड़ेगा सर।
हाँ
सर, बाबू ने कहा कि गोली से बचने के लिए जब वो झुका था तो पेन ड्राइव और हेडफोन्स के जैक कंप्यूटर से गिर गए थे, लेकिन सर क्राइम सीन पर से हमें कोई पेन ड्राइव तो मिला नहीं था।
मगर प्रियंका ने तो कहा था कि अच्छा, तो इसका मतलब है वो पेन ड्राइव सुनिधि के पास है।
मिस सुनिधि,
अब क्या हुआ सर?
बहुत कुछ हुआ है और आपने हमसे बहुत कुछ छुपाया है।
अब मैं कुछ समझी नहीं।
समझ तो हम भी नहीं रहे थे अब तक। अब आप हमें समझाइए।
क्या?
यही कि जब प्रियंका जी ने हमें वरुण की मौत की सारी घटना बताई तो उन्होंने ये भी बताया कि आप वरुण के कैबिन में कुछ उठाने के लिए झुकी थी, हाँ या ना?
वो मैं सर,
बेहतर यही होगा तुम्हारे लिए कि जो कुछ भी है सच सच बताओ, वरना तुम्हें गिरफ्तार करना पड़ेगा।
एक मिनट सर, मैं ये लेने के लिए झुकी थी।
क्या है इसमें?
शिखर के काले कारनामों का सच। अपने क्लाइंट्स को फंसा के जो लाखों रुपयों का घपला किया था शिखर ने, उस सब के डिटेल्स वरुण ने इसमें डाउनलोड कर लिए थे। उस दिन गोली की आवाज सुन के हम सब कैबिन की तरफ भागे। बस वहीं पे टेबल के पास मुझे ये पड़ा हुआ मिला। मुझे लगा शायद इसी वजह से उसकी मौत हुई होगी, तो मैंने ये ले लिया।
तुमने ये पेन ड्राइव हमें पहले क्यों नहीं दिया? हा?
मैं डर गई थी, मुझे समझ में नहीं आ रहा था मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं, क्योंकि इस पेन ड्राइव में और भी कुछ है।
क्या है?
आप खुद ही देख लीजिए।
मेरी जान निकलती देखकर डर गई ना? मजाक कर रहा था। आज मैं ऑफिस में सबके सामने इकरार करने वाला हूं कि मैं सुनिधि से प्यार करता हूं। और अब तुम एक काम करो, ऑफिस में सबको लेके मेरे कैबिन में आ जाओ, मैं तुम्हारा वेट कर रहा हूं।
इसका मतलब है वरुण तुम्हारे साथ लाइव चैटिंग नहीं कर रहा था, वो खुद का रिकॉर्ड किया हुआ सुसाइड वीडियो चला रहा था।
लेकिन सर गोली चलने की आवाज कहां से आई होगी?
जरा फिर से रिवाइंड करना।
एक मिनट सर, यहाँ पॉज करो। यहाँ पे बाबू से कनेक्शन निकल गया और गोली चलने की आवाज स्पीकर के जरिए सबको सुनाई दी।
मेरे वरुण को तो पता भी नहीं होगा। जब वो ये रिकॉर्डेड मैसेज चला रहा होगा उस वक्त उसकी मौत हो चुकी होगी।
बाबू के बयान के मुताबिक वो खूनी खिड़की से ऊपर की तरफ गया था। इसका मतलब है कि वो छत से भागा होगा। निखिल, वॉचमैन से पता करो कि इस हादसे के बाद कोई बाहर गया था क्या यहाँ से। तब तक हम टेरेस चेक करते हैं।
सर, वरुण की खिड़की के ऊपर छत का ये वाला हिस्सा पड़ता है।
तो यहाँ ठीक नीचे वरुण के कैबिन की खिड़की है।
सर ये देखिए, ये निशान, जैसे किसी ने रस्सी को यहाँ से घसीटा है।
इसका मतलब है खूनी पहले यहाँ छत पे आया और इस रस्सी को पकड़कर नीचे वरुण के ऑफिस में घुसा और बाद में इसी रस्सी के सहारे ऊपर चढ़ के छत पे आ गया और सबसे नजरें बचाकर बिल्डिंग से बाहर निकल गया।
सर वॉचमैन ने किसी को बाहर जाते हुए नहीं देखा सर।
इसका मतलब है खूनी ऑफिस के स्टाफ में से कोई है।
लेकिन सर वॉचमैन ने इस ऑफिस के बाहर कल रात को एक आदमी को टहलते हुए देखा था। जब मैंने उसे बाबू का फोटो दिखाया तो उसने पहचान लिया सर। सर वो बाबू ही था।
हाँ सर, बाबू तो दीवार में बनी खुफिया अलमारी में छुपकर बैठा था और सबके चले जाने के बाद ही अपनी जगह से निकलकर भागा था।
बाबू तो समझ में आ गया, पर वो खूनी जो इस छत से गायब हुआ है उसकी मौजूदगी का कोई ना कोई सबूत तो यहाँ पे उसने जरूर छोड़ा होगा। इस टेरेस को अच्छी तरह से चेक करो।
सर
हाँ बोलो।
तो ये देखिए, यहाँ पर कुछ जलाया गया।
ये कपड़ा उस खूनी का ही है। खून करने के बाद वो यहाँ छत पे आया कपड़ा बदलने के लिए और इस सबूत को जलाने की कोशिश की, पर जल्दबाजी में उसने सबूत को पूरी तरह से जलने नहीं दिया। ये क्या, बेस्ट ड्रेस वाला?
सर यहाँ से तो फिल्म की शूटिंग और नाटक के लिए कपड़े भाड़े पे दिए जाते हैं।
देखते हैं कौन है वो खूनी जो इस खून को नाटक का खेल समझ रहा है।
एक्सक्यूज मी, हम लोग CID से।
CID? पर मैंने क्या किया साहब?
ये टैग बेस्ट ड्रेसेस आप ही की दुकान का है। हमें बस ये बताइए कि कल कोई आदमी यहाँ से एक जैकेट और एक मास्क लेके गया था,
हाँ साहब, एक आदमी आया तो था, पर उसने इसे भाड़े पर नहीं खरीद लिया था।
जो कोई भी है काफी चालाक है सर। अगर वो ये ड्रेस भाड़े पे लेता उसे नाम नंबर पता सब लिखवाना पड़ता, इसीलिए उसने ये खरीद लिया।
उसका हुलिया तो याद ही होगा आपको।
नहीं साहब, हुलिया तो याद नहीं, पर हाँ वो कुछ फोन पर बातें कर रहा था, वो कुछ हिसाब किताब की बातें कर रहा था।
हिसाब किताब?
हाँ, डेबिट क्रेडिट और बार बार अकाउंट्स अकाउंट्स बोल रहा था।
जरूर वरुण के ऑफिस में काम करने वाला कोई आदमी होगा।
पर सर वो आदमी कौन है, हम ये कैसे पता लगाएंगे?
इस नकाब को पहनकर खूनी खून करके भागा था, अब यही नकाब उसे बेनकाब करेगा।
सर, हम सबके ब्लड का सैंपल क्यों लिया जा रहा है?
इससे आपके डीएनए का पता चल जाएगा।
हमें इतना तो पता चल चुका है कि वरुण का खून हुआ था। हमें यह भी पता चल चुका है कि खूनी ने काला मास्क और जैकेट पहना था और उसने बाद में उस मास्क को टेरेस में जलाने की कोशिश की, पर वो मास्क पूरी तरह से जला नहीं और उस पर लगे पसीने से हमें खूनी का डीएनए मिल गया है। खूनी ऑफिस के स्टाफ में से कोई है। हमें सिर्फ ये पता करना है कि वो खूनी है कौन।
दया, सिर्फ 10 मिनट, 10 मिनट में डीएनए मैच हो जाएगा और इनमें से जो कोई भी खूनी है वो हमारे सामने होगा। 10 मिनट।
सर।
आप, आप और आप जाओ। आप बाहर जा सकती हैं। आप दोनों बाहर जाइए। आप भी जा सकते हैं। आप जाइए। आप जा सकते हैं, जाइए। आप दोनों भी जा सकते हैं। आप दोनों जा सकती हैं। आप भी जाइए। क्या नाम क्या तुम्हारा?
मेरा नाम धवल है सर, धवल। धवल।
धवल। निखिल, हैंडकरचीफ तो इन्हें। पसीना पहुंच लो, बहुत पसीना आया।
पसीना?
हाँ
ये लो, पकड़े जाने के डर से अक्सर मुजरिम को पसीना आ ही जाता है। ये लो,
पोंछ लो।
सर, सर मुझे माफ कर दीजिए सर, मुझे मरने से बहुत डर लगता है सर, मैं फांसी में नहीं चढ़ सकता सर, प्लीज सर, प्लीज मुझे माफ कर दीजिए सर।
डॉक्टर साहब, thank you very much आपके डीएनए टेस्ट वाले नाटक के लिए।
नाटक? ये नाटक था?
हाँ नाटक, क्योंकि वो मांस तो बुरी तरह से जल गया था, उसमें से हमें कोई डीएनए नहीं मिला। और वैसे भी 10 मिनट में डीएनए मैच नहीं होता है दोस्त।
अब बता, वरुण का खून क्यों किया तुमने? हाँ?
सर, उसके कहने पे मैंने वरुण का खून किया, मैं उसके प्यार में पागल हो गया था, इसी कारण मैंने वरुण का खून कर डाला सर।
अच्छा, और इसीलिए आज वो ऑफिस नहीं आई।
प्रियंका, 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 संभाल के, इसको गोली नहीं लगनी चाहिए।
आगे मत बढ़ना वरना इसे गोली मार दूंगी।
प्रियंका चुपचाप अपने आप को सरेंडर कर दो।
अपनी अपनी बंदूकें नीचे करो, मैंने कहा।
बचाओ!
चलाओ गोली।
तुम्हारी गन की गोलियां तुम फायर कर चुकी हो प्रियंका।
मिस प्रियंका, आप एक नामचीन अकाउंटिंग फर्म में सीनियर अकाउंटेंट हो। अच्छा खासा करियर था आपका। फिर अपने बॉस वरुण का खून करके क्या मिला?
बदला, बदला लेना चाहती थी मैं उसे। उसकी वजह से मेरी रातों की नींद हराम हो गई थी। नफरत करती हूँ मैं उसे, नफरत।
अपने ही दोस्त से इतनी नफरत करने की वजह क्या बिगाड़ा था तुम्हारा वरुण?
वरुण ने मेरे सबसे बड़े सपने को मुझसे छीन लिया था। वो सपना जो मैं 10 साल से देख रही थी।
कौन सा सपना?
प्रमोशन का सपना। प्रमोशन की असली हकदार मैं थी, लेकिन मिस्टर शिखर ने वरुण की तरक्की कर दी। वो केबिन जिसमें वरुण रहता था वो मेरा होना चाहिए था। 10 सालों से मैं अपने प्रमोशन का ख्वाब देख रही थी कि मेरा प्रमोशन होगा, वो केबिन मुझे मिलेगा और मैं उस कुर्सी पर बैठूंगी।
लेकिन वरुण होनहार था, मेहनती था।
हाँ था, लेकिन मैं उससे 1 साल सीनियर थी। और जब 3 महीने पहले उसको प्रमोशन मिल गया तो मैं इस अपमान को बर्दाश्त नहीं कर पाई।
तो गुस्सा आ गया तुम्हें। तुमने अपने बॉयफ्रेंड धवल को उकसाया कि वो वरुण का खून कर दे। वरुण की मौत के बाद तुम्हें प्रमोशन भी मिल जाता और उसका कैबिन भी। क्यों?
हाँ, लेकिन ये धवल एक नंबर का बेवकूफ और कमजोर निकला।
इसने आप सबको सब कुछ मेरे बारे में बता दिया।
क्या लगा था तुम कभी पकड़ी नहीं जाओगे?
हाँ, अगर ये धवल मुंह नहीं खोलता तो मैं कभी पकड़ी नहीं जाती, क्योंकि मैंने पूरी प्लानिंग की थी अच्छी तरह से, लेकिन इसने सब कुछ बिगाड़ दिया, सब किए कराए पे पानी फेर दिया।
देखा धवल, गलत काम का अंजाम गलत ही होता है। तुमने प्रियंका का प्यार पाने के लिए एक बेकसूर की जान ली और फिर तुम दोनों फंस गए।
अपने करियर में सभी आगे बढ़ना चाहते हैं मिस प्रियंका, लेकिन जो रास्ता आपने अपनाया वो गलत था। अब ये रास्ता तुम्हें ऑफिस के केबिन तक नहीं बल्कि फांसी के फंदे तक लेके जाएगा।